भोजपुरी की सबसे खूपसूरत एक्ट्रेस याईओं कहें कि ड्रीम गर्ल के नाम से जिस एक्ट्रेस को जाना जाता है वो हैं अमरपाली दुवे खूपसूरती में इनका अस्थान सबसे उपर है इनके बाद ही एक्ट्रेस आती हैं तो आखिर ये एक्ट्रेस इतनी खूपसूरत दिखती कैसे हैं तो आप मेंसे कई लोगों का ये जवाब होगा कि मेकप से तो जी नहीं हम आपको ये बता दे कि आप बिलकुल गलत हैं क्यो ग्लो भी कर रहा होता है तो आप भी ये सोचने पर मजबूर हो जाते होंगे कि आखिर ऐसा क्या यूज करती है ये जो इनका चेहरा इतना चमकता है तो आज इस वीडियो में हम उनके सीक्रेट खोलने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं उनकी खूपसूर्टी के राज जो की मेकप नहीं बलकी कुछ और है जी हाँ हम आपको बता दे कि सभी एक्ट्रेस अच्छा दिखने के लिए ना सिर्फ एक्ससाइज और अच्छा डाइट लेती हैं बलकी वो सुंदर दिखने के लिए एक स्किन केर भी फॉलो करती हैं जिसमें कई तरह के क्रिम्स होते हैं सीरम होता है और भी कई चीजे होती हैं जो इनके चेहरे के दाग धब्बे हटाने और उसे ग्लोइंग बनाने में कारीगर सावित होते हैं इसे के साथ हम आपको ये भी बता दे कि हर एक्ट्रिस ये अक्टर के पॉस्नल डर्मटलॉजिस्ट होते हैं जिन्हें हिंदी में त्वचा भी से सग्गे कहा जाता है इनका काम एक्ट्रिसों के लाइफ में सबसे महत्तो पूर्ण होता है क्योंकि इन्हीं की मदद से एक्ट्रिस इतनी खूपसूरत लगती है और इसे सीक्रेट की हम बात भी कर रहे थे ये एक्ट्रिस के चेहरे को अच्छे से एक्जामिन करते हैं और उन्हें क्या ट्रीट्मेंट लेना है ये वही उन्हें बताते हैं अब आप में से कई लोग ये सोच रहे होंगे की कास हम भी इनके पास जा सकते तो हम आपको बता दे कि आप बिल्कुल जा सकते हैं आप ही के सहर पटना में डॉक्टर पंकत सीवारी और डॉक्टर त्रिप्ति पाठक का स्किन एन हेर क्लीनिक खुल चुका है जिसमें आप अपनी त्वचा से संबंधित जिस भी परिसानी से जूज रहे हैं उसका इलाज बहुत ही असानी से किया जाता है अगर आप त्वचा या बालों से जुड़ी किसी समस्या जैसे सफेद दाग जाई या चेहरे परंचाहे बाल दाग घब्बे बाल जढ़ना या किसी और चीट से दुखी हैं तो बिलकुल भी परिसान नहों क्योंकि पटना स्किन क्लिनिक आपके लिए ही लाया है स्किनोमेटिक्स यहां आपके त्वचा से जुड़ी हर समस्या का इलाज है इसे के साथ डॉक्टर पंकत और डॉक्टर त्रिप्ति का यूटूब चैनल भी है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है यहां कि आपको आपके पसंदीदा कलाकारों के चमकते खोपसूरत चेहरे का राज बताया वैल इस खबर पर आप सब की क्या है राय बताईए हमें नीचे कमेंट बॉक्स में और भी ऐसे ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को